दोस्तों Dimension Roll-ups जिसकी हाल ही में Listing Binance पर हुई है, Listing के साथ इस Coin ने अच्छा-कासा Move लिया है, इसके बारे में Complete Discuss करेंगे, क्या इसका आने वाले में Potential है, आने वाले टाइम में इस Coin की Price कहां जा सकती है, आप अगर इस Coin में Trade करना चाहते हैं, इंट्री देना चाहते हैं, किस लेवल पर Buy कर सकते हैं, किन एक्षेंजेस पर Buy कर सकते हैं, Circulating Supply, Maximum Supply क्या रहा है, और किस फिल्ड में ये Work करता है, इसके बारे में overall सारी इस चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इस वीडियो में, उससे पहले जो नए Investor Trader Market में आए हैं, जिनके जादा knowledge experience नहीं है उनके लिए हमने Premium Service स्टार्ट की है, ताकि वहाँ पर आपको Proper Guidance, Profits Ready, Share की जा सके, Crypto Queries, Updated, Level, Signal Share की जाएंगे, और भी बहुत सारे Benefits हैं, जो भी अपनी Crypto जाने Profitable स्टार्ट करना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके जोईन कर सकते हैं, इंस्टा के Link वीडियो के Description में है साथ ही हमारे Telegram चैनल के Link वीडियो के आपको Discussion में मिल जाएगी, Dimension का DYM Coin है, जिसकी 5.86 USD पर अभी ये Coin Trade कर रहा है, Binance और दूसरे अक्षेंजेस पर ये Coin आज कल लिस्ट हुआ है, लिस्टिंग प्राइस के अगर बात के तो 0.20 पर ये Coin लिस्ट हुआ, और वहाँ से इस Coin Binance पर दो टाइप के हम सिर्फ Binance की ही बात करेंगे, दूसरे जो एक्षेंज हैं उन पर भी Coin List होते हैं, लेकिन Binance पर Binance Launch Pool और Binance Launch Paid के Project Launch होते हैं, इसके लाव कुछ other coins भी उसमें लिस्ट किये जाते हैं, जो Binance Launch Pool और Launch Paid के Project होते हैं, उनमें Listing Price से 50X या 80X तक का मुमेंट तो देखने को मिलता है, लेकिन उस लेवल पर, जिस लेवल को वो हिट करते हैं, वहाँ से बिटी देखने को नहीं मिलती, वहाँ से ड्रोप कर जाते हैं, लेकिन ये जो Coin है, ये Binance Launch Pool या Launch Paid का Project नहीं है, ये Coin का ICO launch किया गया है, ICO का मतलब इस टाइप से होता है कि जो IPO launch क किया जाता है, Fundraise करने के लिए, तो ये Launch किया गया, अब इसने 6 UST से उपर, 6.3 UST का वे लेवल ट्राइ किया, और अभी भी उसके Around Stability है, जबकि नॉर्मली Binance Launch Pool, Launch Pool के Launch Paid के Projects में, डंप देखने को मिल जाता है, तो ये एक अच्छी चीज़ इस Coin के लिए, हम इसके Circulating Supply Maximum Supply के बारे में बात करें, Market Cap के बारे में बात करें, और फिर इसके Potential के बारे में बात करें, कि क्या आप इस Coin में Entry ले सकते हैं, किस लेवल पर Buy कर सकते हैं, किस लेवल पर आप Trade कर सकते हैं, तो यहाँ पर अभी इसकी अगर Circulating Supply, Maximum Supply की बात करें, 1 Billion की Total इसकी Maximum Supply ह इतने coins आने वाले दिनों में इसमें हो सकते हैं supply में circulating supply के अगर बात कहें तो सिर्फ 14.6% coin ही अभी circulating supply में है जिसमें आप trade कर सकते हैं जो की है 146 million market cap के अगर बात कहें तो बहुत अच्छा performance इसकी price में देखने को मिला अच्छा खासा fundraise उन्होंने किया है और 851 million UST की market cap अब भी देखने को मिल रही है जिससे यह 74 rank का coin हो गया है coin market cap पर जो total coins है उनकी rank के अगर बात करें तो यहाँ पर इसकी website वगरा पर आप जा करके और जो भी complete details है और भी आपको अगर और deeply analysis करना white paper read करना वो कर सकते हैं twitter handle जो है उस पर आप इनके tweets वगरा चेक कर सकते हैं यह एक तरह से claim करते हैं powering the internet of roll ups roll ups जो है उसको हाली में introduce किया गया है और roll ups के world में यह एक amazing change लाने वाले हैं इस ताइप से यह खुद को introduce करते हैं अगर listing की बात करें तो जो भी exchanges है बिनास के यू कोईन बैबीड गे आयो मेक्सी और बिंग एक्स इन पर यह list किया गया है बीटीसी पेयर यूसजटी पेयर टी आर वाई पेयर इन पेयर में लिस्ट किया गया है 24 hour volume की बात करें तो वो भी अच्छा कासा volume में आ रहा है अब हम इनसे एक related complete details की बात कर लेते हैं तो dimension जो है यह crypto ape are in dire need of ease of use and economic sustainability देखिए overall हम अगर बात के तो एक layer to solution coin है यह और scalability पर यह focus करता है security पर focus करता है lower fee पर focus करता है यह और आप इसके platform पर यह जो platform provide करते हैं वहाँ पर खुद की blockchain को develop करके और एक block वगेर आप बना सकते हैं और यह dimension जो है centralized roll ups with IBC inter blockchain communication protocol जो है उसके similar है उस type से यह service provide करता है और अगर similarity की अगर बात करते हैं जिस type से ERC पर based tokens होते हैं ERC एक blockchain है और उस पर जो token standard होते हैं इसी type से यह IBC एक protocol है inter blockchain communication protocol इस पर आप अपना block को edit करके block मलब develop करके और खुद का token वगेरा introduce कर सकते हैं इनकी blockchain पर तो यह इस type की services प्रोगर प्रोवाइड करते हैं और भी complete आपको analysis detail जानना है तो यहाँ पर आप complete details read कर सकते हैं और global dimension price के अगर बात के तो अलग-अलग जो countries की fiat currency उनमें price यहाँ पर show हुए और यह coin market cape की website इस पर आप complete detail analysis भी कर सकते हैं तो यहाँ पर बात करते हैं कि आपको entry लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए तो अब हम जाते हैं बिनास के जो complete जो चार्ट वगेरा उन पर हम आपको ले चलते हैं तो यह हम candlestick वाले python पर आ गए हैं यहाँ पर अगर बात करें 0.20 पर लिस्ट हुआ था लिस्टिंग के साथ इसने 6.23 exactly hit किया और उसके बाद भी 6.32 को try किया है जहां से थोड़े correction 4.8 तक price ने drop लिया लेकिन वहाँ से अगर देखें तो कल से अभी तक इसकी price में 20% का moment देहने को मला तो यह को 5.85 को try कर रहा है 6.3 वाले level को यह try करेगा जो कि एक psychologically resistance इसको face करने को मिल सकता है और उस level को cross करके यह 7.5 तक भी try करेगा अभी 5.8 और यहां से अगर हम बात करें तो almost 20% का और भी यह coin move कर ले सकता है जिसमें अगर आपने किसी level पर इस coin को buy किया हुआ है तो आप 7.5 तक का quick target रख सकते है quick target मतलब अभी के basis पर 2-4 दिन 6 दिन के basis पर इसना moment की possibility रहेगी इस से और भी उपर price जाने की possibility रहेगी जहां पर short term के अगर बात करें 15 to 20 days 1 month है तो यह coin 8 UST के around तक 8 UST से 9 UST को try कर सकता है और यह जो coin है इसको आप ORDI coin या TIA coin के similar भी ले सकते हैं और हो सकता है possibility रहेगी कि यह coin आने वाली दिनों में उन coins की तरह perform करें यह मैं अभी नहीं बता रहा हूँ कि यह सा perform करेगा लेकिन ऐसी possibility हो सकती है थोड़ी बहुत 2-4 दिन के moment के basis पर technically भी चीज़े confirm हो जाएगी daily के basis पर का support and resistance levels इसके face कनने को मिलेगे और भी चीज़े अगर यह introduce करते हैं क्योंकि complete listing के साथ ही पूरी details शो नहीं करते हैं जो भी इनकी टीम वागरे रहती हैं तो और भी हम complete चीज़े देखकर और आपको टेकनिकल जो भी सपोर्ट है रसलने वाले उनके वैसेस पर आपको बताएंगे आने वाले दिनों में आपको जुड़े रहना है ताकि इस विड्रोल के लिए trade करने के लिए आपको कईवाई से नहीं करना है सिंपल sign up करना है sign up के साथ ही आप complete चीज़े access कर लेंगे वहाँ पर 225x की leverage ले सकता आप futures के अंदर 40% cheaper है वो cheaper fee है other exchange के comparison में और अगर आप हमारी sign up link से sign up करते हैं हमारी invite link से sign up करते हैं तो आपको sign up bonus भी मिलेगा 100 USD के deposit पर 100 USD का आपको voucher मिलेगा तो link आपको invite link description में मिल जाएगी और यहाँ पर बहुत सारे campaign भी चलते हैं तो BTCC exchange है जिसे आप जिस पर आप trade वगएरा कर सकते हैं बाकी यहाँ पर हम कोई finance advice नहीं दे रहे वीडियो से पर education purpose से है ताकि आपको overall coinsulated knowledge उसके और जो वो हमारी premium membership में जरू enroll करें वहाँ पर आपको proper guidance proper study share की जाएगी crypto queries updated level signal share की जाएगे और भी बहुत सारे benefits हैं जो भी अपनी crypto journey profitable start करना चाहते हैं crypto losses से बचना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM करके join कर सकते हैं इंस्टा के link वीडियो के description में है वीडियो अच्छा लागा है like जरू करें चैनल को subscribe कर ले, thank you